आज मैं लेकर के आई हूँ आपके लिए बहुत ही टेस्टी आलू पिज़्ज़ा पराठा की रेसिपी। तो यहाँ पे डेढ़ कप गेहूँ का आटा लिया, दो चम्मच इसमें डाला दही, इसी के साथ में एक चौथाई चम्मच मैं डाल रही हूँ बेकिंग पाउडर, एक चौथाई चम्मच से आधा बेकिंग सोडा, इसी के साथ में आधा चम्मच ही डाल रही हूँ पाउडर शुगर और इसी के साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और उससे पहले मैंने इसमें थोड़ा सा गार्लिक पाउडर भी ऐड किया है। आप चाहें तो लहसुन को क्रश करके, कूट करके फिर उसको डाल सकते हैं। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक नरम सा आटा गूंथ लेंगे। आटा टाइट नहीं होना चाहिए, नरम सा आटा गूंथना है। जैसे आप पिज़्ज़ा के लिए आटा गूंथते हैं ना, हल्का सा स्टिकी रहता है, बिल्कुल वैसा ही, गीला नहीं करना है, लेकिन नरम आटा गूंथेंगे। तो यहाँ पे नरम सा आटा गूंथ लिया, इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। तो पहले एक चम्मच मैं डालूँगी। अब यहाँ पे आपको कोई भी खुशबू वाला cooking ऑयल नहीं डालना है, जैसे सरसों का तेल हो गया, ये आप ना डालें। जिस ऑयल में खुशबू ना हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो आटे को बहुत अच्छे से मैंने गूंथ लिया, एक चम्मच तेल और डाला और बस थोड़ा सा इसे और गूंथ लेंगे और इसे रेस्ट करने के लिए 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे साइड में। इससे क्या होगा, आटा अच्छे से फूल जाएगा। अब यहाँ पे एक कप ले रही हूँ या तीन उबले हुए कद्दूकस किए हुए आलू ले रही हूँ मैं। आलू को कद्दूकस करके ही आपको लेना है। आधा छोटी चम्मच नमक डाला मैंने, इसी के साथ में आधा छोटी चम्मच डाल रही हूँ चाट मसाला पाउडर। आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं मसाले। आधा छोटी चम्मच अनारदाना पाउडर। इसी के साथ में मैं इसमें डालूँगी आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। एक अच्छे कलर के लिए आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। अब भुना कुटा हुआ धनिया, जीरा और काली मिर्च का पाउडर मैं आधा छोटी चम्मच डाल रही हूँ। ये मैं हमेशा बना के रखती हूँ, आप अलग अलग से भी इसे थोड़ा थोड़ा डाल सकते हैं अपने स्वाद अनुसार। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक बहुत ज़्यादा ना करें क्योंकि आटे में भी नमक है। और इसमें डालेंगे हरी मिर्च, अपने स्वाद अनुसार डालें। साथ में डालेंगे इसमें हरा धनिया, या फिर बच्चे ना खाते हो हरी मिर्च बिल्कुल भी तो इसे आप स्किप कर सकते हैं। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे ये आलू मसाला आलू के पराठे के लिए बनकर के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो बस बच्चों को थोड़ा सा नया मिल जाता है और बड़े भी इसे बहुत पसंद करते हैं। यहाँ पे मैंने एक प्याज ली है, प्याज को छील लिया है। तो बस प्याज को इस तरीके से रफली आपको कट कर लेना है। तो यहाँ पे प्याज को मैंने इस तरीके से रफली कट कर लिया है और इसे हाथों से इस तरीके से अलग कर लेंगे। तो बस यहाँ पे प्याज भी बिल्कुल तैयार है, तो इसे भी साइड में प्लेट में रख देते हैं। तो अब सारी चीज़ें तैयार हो गई हैं और डो को रेस्ट करते हुए भी 20 मिनट हो गए हैं। तो बस इससे दो आलू पिज़्ज़ा पराठा बनकर के तैयार होगा।
तो इसके दो भाग कर लेंगे तो बराबर से दो भाग कर लेंगे इसके। और देखिए आटा कितना परफेक्ट लगा है, ना तो ये गीला है और ना ही बहुत ज़्यादा टाइट है। ये हल्का सा जो आपको स्टिकी दिख रहा है, ऐसा होना ही चाहिए, तभी आपके जो पिज़्ज़ा पराठा है वो अच्छे बनेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा लेंगे मक्के का। मक्के का आटा लेंगे, थोड़ा सा क्रिस्पीनेस आती है, अगर ना हो तो फिर नॉर्मल आटा ले लें आप गेहूँ का। और बस मक्के का आटा मैंने थोड़ा सा रोलिंग बोर्ड में डाला और बस अब इसे रोल कर लेंगे। तो बस इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं रोल करना है, थोड़ा मोटा सा इसे रोल कर लेंगे। और बिल्कुल इस तरीके से इसकी एक मोटी सी रोटी बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे एक मोटी सी रोटी बना ली है। मेरे पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं था तो मैंने टमाटो केचप और रेड चिली सॉस को मिक्स करके और फिर एक बड़ा चम्मच जितना इसमें डाला है, आप अपने स्वाद अनुसार डालें। साथ में डाल रही हूँ पिज़्ज़ा सीजनिंग। और बस इसे अच्छे से मिक्स करते हुए पूरी रोटी में इसे फैला देंगे। तो अच्छे से फैला देंगे और आप कम ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो बस मैंने अच्छे से फैला दिया है और अब जो आलू मसाला बना करके रखा है ना, उसे भी इसके ऊपर रख देंगे। तो मैं आधा मसाला इसमें रख दूँगी क्योंकि इससे दो पिज़्ज़ा पराठा बनने वाले हैं आलू वाले। तो ये मैंने आलू रख दिया और अब चारों तरफ़ से इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए सील कर देंगे। और बस अब आप जैसे पराठा बेलते हैं ना आलू का, बिल्कुल वैसे ही आपको इसे रोल करना है। अभी आपको इसमें चीज़ बिल्कुल भी नहीं डालना है अंदर। अगर आप डालना चाहें, आपको बहुत ज़्यादा चीज़ पसंद हो या बच्चों को बहुत ज़्यादा चीज़ पसंद हो तो आप अंदर डाल सकते हैं। अभी मैंने अंदर फिलिंग में चीज़ नहीं डाला है। तो बस अब इसे रोल कर लेंगे। तो आलू के पराठे वैसे भी बहुत ज़्यादा पतले अच्छे नहीं लगते हैं, तो मैं इसे हल्का सा मोटा ही रोल करूँगी। तो बस इस तरीके से इसे रोल कर लेना है, बेल लेना है और अभी मैं इसे हल्का सा मोटा रखूँगी क्योंकि अभी इसमें प्याज भी फैलाना है मुझे। तो हल्का सा मैंने अभी मोटा रखा है और इसमें अब मैं प्याज को भी फैला दूँगी। तो ये प्याज जो मैंने कट करके रखे थे ना, इसे भी इस तरीके से इसमें लगा करके और एक बार फिर से इसे रोल कर लेंगे ताकि प्याज अच्छे से इसके ऊपर सेट हो जाए। तो बस हल्का सा इसे रोल करेंगे और हाथों से भी हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि प्याज अच्छे से चिपक जाए पराठे में। और बस ये बिल्कुल तैयार है सिकने के लिए। तो तवा मैंने पहले ही चढ़ा दिया था गैस पर। तवा जब गर्म हो जाए तो इसमें थोड़ा सा बटर लगा देंगे।
और अब इसमें पराठे को रख देंगे। तो बस इस तरीके से आपको पराठे को रखना है। जिस साइड में प्याज लगी है उसे ऊपर रखिएगा। और अब बिल्कुल लो फ्लेम करके दो से तीन मिनट के लिए ढक्कन ढक के इसे पकाएँगे। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं। जब अच्छे से नीचे से पक जाए ना, हल्का सा टाइट हो जाए, तभी आपको इसे फ्लिप करना है, नहीं तो ये टूट जाएगा। तो देखिए नीचे से कितने अच्छे से सिक गया था ना, तब मैंने इसे फ्लिप किया, मतलब पलटा, और बस साइड साइड में बटर और लगा रही हूँ। तो बस अच्छे से नीचे से भी पराठे को सिकने देंगे। और ये देखिए नीचे से भी बहुत अच्छे से पराठा सिक गया है। जिस साइड में प्याज था ना, उस साइड से भी बहुत अच्छे से सिक गया है। तो फ्लेम को बिल्कुल अभी मैंने लो कर दिया है। और अब यहाँ पे मैं कद्दूकस करके चीज़ डाल रही हूँ। तो यहाँ पे मैं प्रोसेस्ड चीज़ डाल रही हूँ। आप अपने मनपसंद की मोज़रेला चीज़ या जो भी आपको चीज़ पसंद हो वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। तो यहाँ पे बस कद्दूकस करके मैंने चीज़ डाला और साथ में डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स और पिज़्ज़ा सीजनिंग। और बस ढक्कन ढक के इसे एक मिनट के लिए लो फ्लेम में और पका लेंगे। इससे क्या होगा, चीज़ इस तरीके से मेल्ट हो जाएगा। तो बस यहाँ पे बिल्कुल तैयार हो गया है आलू पिज़्ज़ा पराठा। बच्चों को बहुत पसंद आता है। बच्चे ये जो ऊपर से चीज़ देखते हैं ना, तो उन्हें लगता है बिल्कुल ये पिज़्ज़ा है और उन्हें पिज़्ज़ा वाली फीलिंग आती है। और ये हेल्दी भी है क्योंकि ये आटे से बना हुआ है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। बच्चों को क्या, ये बड़ों को भी बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी recipes अच्छी लगती हैं तो आप Amazingkitchenrecipes को कर लें सब्सक्राइब। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको हमारी recipes कैसी लगती हैं। Thank you for watching video.